जहां हम बात करते हैं फाइनेंस की, इन्वेस्टिंग के साथ बात करते हैं Trading की। अगर आपको स्टॉक मार्केट के साथ अपडेट रहना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि कोई भी फाइनेंस से लेटेस्ट रिलेटेड वीडियो मिस ना हो। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। आज हम लोग जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं, मेरा one of the favourite pick है, all time favourite pick, all time favourite. अब इस स्टॉक के आप लोग फाइनेंशियल भी दिखाऊंगा, एक एक पैरामीटर्स पर डिस्कस करूंगा। JUBILANT FOODWORKS, जी हाँ JUBILANT FOODWORKS ये कंपनी क्या करती है आपको पता होना चाहिए। ये हाँ डोमिनोज के ये चेन में, ठीक है, पूरा चेन फूड चेन जो है जो डोमिनोज का ये हैंडल करती है कंपनी। और डंकिन डोनट्स दो चीजों में डील करती है। आपको दोनों के बारे में पता होगा, दोनों कितनी अच्छी कंपनियां हैं, कितने अच्छे से हैंडल करती हैं। कंपनी का फाइनेंशियल लाजवाब है, कंपनी को वैल्यूएशन भी बहुत प्रीमियम पे मिलता है। एक एक चीज डिस्कस करेंगे। तो चलिए सीधे स्टॉक की ब्रीफिंग भी देखेंगे, आपको सीधे nse की वेबसाइट पर लेकर आ जाता हूं। और यहाँ पे आज के कारोबार की आपको बात कर दिखाएंगे। तो आज हमें इस स्टॉक में लगातार गिरावट देखने को मिली और ये स्टॉक आप देख सकते हो लगभग लगभग सात परसेंट के आसपास दिन के दौरान टूटा हुआ था। इकतीस सौ चौंतीस के लेवल पर आके स्टॉक ट्रेड किया कर रहा था। बात करें स्टॉक की ऑल टाइम हाइज की तो फोर्टी फाइव हंड्रेड नाइनटी रुपीज यानी फोर्टी सिक्स हंड्रेड मान के चल सकते हो। जहां पे ये करंटली है, यहां से लगभग लगभग आप मोटा मोटी मान के चलो एक हजार, तो ये ये थर्टी फाइव होता तो एक हजार पॉइंट यहाँ पे हो गया और प्लस में दो सौ पॉइंट तीन सौ पॉइंट यहाँ पे लेके चल सकते हो, तो तेरह सौ पॉइंट के आसपास की यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिली। यानी कि अभी भी अगर इसे स्टॉक को कोई अगर यहाँ पे खरीद लेता है तो यहाँ पे लगभग लगभग आपको एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी फिफ्टी परसेंट तक की अपॉर्चुनिटी, फिफ्टी परसेंट सॉरी लगभग फोर्टी परसेंट की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर हमें डायरेक्टली डायरेक्टली देखने को मिल रही है। स्टॉक में देखें अगर डीप लेवल पे अगर बात करें यहाँ पे ऑर्डर बुक की, तो यहाँ पे एक बिडिंग प्राइस यानी कि लगभग लगभग ऑर्डर बाइंग ऑर्डर लगा हुआ है। लगभग लगभग अगर प्राइस के टर्म में हम बात करें तो आप देख सकते हो अच्छे खासे लेवल्स पे यहाँ पे बाइंग ऑर्डर लगा हुआ है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे बात करेंगे वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम देख सकते हो सोलह लाख वॉल्यूम है, जिसमें से छह लाख वॉल्यूम की डिलीवरी उठाई गई थर्टी एट परसेंट के आसपास। वॉल्यूम बहुत ही, डिलीवरी डेटा बहुत ही हेल्दी है मेरे हिसाब से। अब बात कर लेते हैं करंटली इस स्टॉक के बारे में जो न्यूज निकल के आ रहे हैं। तो पहला न्यूज यहाँ पे निकल के आ रहा है, Jubilant FoodWorks launches Popeyes in India. Popeyes क्या है? ये एक यूएस फ्राइड चिकन ब्रांड है, ठीक है। यहाँ पे ये यूएस चिकन ब्रांड जैसे केएफसी हो गया उस टाइप का ब्रांड है। और यहाँ पर आपको पता है क्विक सर्विस रेस्टोरेंट में केएफसी कहाँ पे अपना पोजीशन रखता है। तो इन्होंने कंपनी लॉन्च, इन्होंने कहा किया बेंगलुरु में, और इसके वजह से थोड़ी सी नेगेटिविटी इनको मान के चल सकते हो आप, मिल सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि इंडिया एक वेजिटेरियन टाइप की कंट्री है, मोस्ट पॉपुलेशन यहाँ पे वेजिटेरियन है, तो थोड़ा सा उसको लेके यहाँ पे लोग नेगेटिव सेंटिमेंट बना रहे हैं, बट ऐसा नेगेटिव ज्यादा एज सच हमें देखने को नहीं मिलेगा as a long term period, ठीक है। अब हम चलते हैं दूसरे न्यूज पे। दूसरा न्यूज यहाँ पे हमारे लिए निकल के आ रहा है, आप देख सकते हो जुबिलेंट फूडवर्क जो कंपनी है, यहाँ पे Jubilant food work board has consider share split proposal, यानी कि the board in its schedule meeting to be held on February 2 2022, यानी 2 फरवरी की जो मीटिंग होने वाली है will consider proposal for alteration of capital for company by sub division या split of existing equity share of the company having face value 10। अभी जिस स्टॉक की दस रुपए फेस वैल्यू है वहां पे हमें स्प्लिट देखने को मिल सकता है। तो अगर ये स्टॉक की दस रुपए से फेस वैल्यू से घटा के अगर पांच रुपए की जाती है तो आपको एक एक शेयर फ्री में मिलने वाले हैं। तो ये स्टॉक एक अच्छा खासा पिक हो सकता है। हालांकि अगर आपसे इन्वेस्टर हो तो ही इस स्टॉक में एंट्री करो, नहीं तो आपको एंट्री नहीं लेनी चाहिए with the purpose of only split bonus. ये सब का कोई फायदा आपको नहीं मिल पाएगा अगर आप लॉन्ग टर्म इसको होल्ड नहीं करोगे तो। अब आते हैं लास्ट न्यूज पे यहाँ पे, और ये लास्ट नहीं इसके बाद भी एक न्यूज है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस स्टॉक में buy Jubilant food work with the target price of सैंतालीस सौ सात। यहाँ पे सैंतालीस सौ सात का टारगेट आपको देखने को मिल रहा है। शेयर खान का यहाँ पे न्यूज है, Sher Khan is bullish on Jubilant Foodwork and has recommended buy rating on the stock with the target price of सैंतालीस सौ सात। यानी कि अभी करंटली जहां से खड़ा है वहां से आप मान के चल सकते हो पंद्रह सौ पॉइंट का मोमेंटम हमें अप साइड देखने को मिल सकता है। यानी कि लग, लगभग अगर आप यहाँ पे तीस मतलब पैंतीस हजार रुपए लगाते हो, यानी दस स्टॉक लेके रख लिए हो, तैंतीस हजार रुपए लगाए हो, तो आपको लगभग लगभग यहाँ पे चौदह हजार रुपए का बेनिफिट होने वाला है इन द कमिंग फ्यूचर। अब हम आ जाते हैं यहाँ पे अगले न्यूज पे। अगला न्यूज हमें मिल रहा है Jubilant Foodwork Domino's price hike to offset margin pressure by says Stanley Morgan. Morgan Stanley expect increase in price of Domino's pizza to offset margin. यहाँ पे जो भी हमें महंगाई देखने को मिल रही है उसके वजह से मॉर्गन एंड स्टैनली जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उनका कहना है कि डोमिनोज को अपना जो है यहाँ पे प्राइस थोड़ी सी हाइक करनी पड़ेगी और प्राइस हाइक थोड़ा सा एक नेगेटिव सेंटीमेंट बना रहा है, बट उतना लॉन्ग टर्म में नहीं बनाएगा क्योंकि पता है आपको आने वाले टाइम्स में लोग अपने, आपको पता है कितने बिजी शेड्यूल की तरफ जाएंगे और क्विक सर्विस रेस्टोरेंट जो है वो आगे बढ़ते जाएंगे। ठीक है, तो ये एक यहाँ पे पॉइंट हो जाता है। अब हम आते हैं अगला यहाँ न्यूज जो निकल के आ रहा है, लास्ट न्यूज मान सकते हैं, Jubilant Foodwork get ready for bigger bite, यानी कि another quick service restaurant player Jubilant Foodwork would be relatively less affected by the current third wave of COVID nineteen thanks to the higher share of delivery business. यानी कि डिलीवरी बिजनेस जो है उनके वजह से इस शेयर को उतनी ज्यादा मार नहीं पड़ने वाली है जितनी ज्यादा कोविड की मार बाकी कंपनियों को पड़ेगा। क्यों? क्योंकि लोग घर पे बैठे बैठे भी फूड ऑर्डर कर सकते हैं, जो बैचलर्स है, जिनका वर्क फ्रॉम होम है, बाकी अदर जितने भी लोग हैं, तो यानी कि इनके जो स्टॉक है उसमें एक हमें जंप देखने को मिल सकता है। और वैसे भी लॉन्ग टर्म में इस कंपनी ने कितना रिटर्न दिया है आपको एक मिनट में दिखाऊंगा। अब आते हैं जो इंपॉर्टेंट मुद्दे की बात थी वो आपको दिखा दूं।
शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप देखे होगे मेरा थंबनेल तो वहां पे भी आपको पता होगा शेयर होल्डिंग पैटर्न एफआईआई को ये स्टॉक बहुत पसंद पसंद है और लगभग लगभग 40 परसेंट इस शेयर में लगभग लगभग 40 परसेंट होल्डिंग आप देख सकते हो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की है। म्यूचुअल फंड और डीआईआई की हम बात कर ले यहाँ पे तो लगभग लगभग 11 परसेंट की होल्डिंग है। और मात्र जमा अगर बात करें पब्लिक रिटेल इन्वेस्टर की, यानी हम आप जैसे इन्वेस्टर्स की, तो सिर्फ 3.65 परसेंट हमारे पास शेयर हो जाता है। तो अगर हम बात करें चाहे वो कोई भी क्वार्टर हो, किसी भी क्वार्टर में हमारे पास यानी रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स के पास तीन परसेंट से ज्यादा स्टेक नहीं रहा है, साढ़े तीन परसेंट से ज्यादा, और ये एक इस स्टॉक को थोड़ी सी अलग बनाने के लिए काफी है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे स्क्रीनर ओपन करना चाहूंगा और आप देख सकते हो थोड़ी देर में आपको स्क्रीनर पे लेके आऊंगा मैं। तो पहले चार्ट पैटर्न पे मैं ओपन करने से पहले एक बार स्क्रीनर यहाँ पे सर्च कर ले रहा हूँ गूगल पे। मैं स्क्रीनर यहाँ पे ओपन हो देने दे रहा है, तब तक मैं यहाँ पे चार्ट पैटर्न पे आ चुका हूँ। इससे पहले जो मेरी वीडियो बनी थी आप जाके देख सकते हो, सेम स्टॉक पे थी और जब तक गैप फिलिंग नहीं होने वाली थी मैं इस पे वीडियो नहीं बनाने के लिए बोला था। देख सकते हो ये गैप जो बनी हुई थी यहाँ पे वो लगभग लगभग फिल हो चुकी है, मात्र कुछ पॉइंट से गैप बचा हुआ है। अगर बात करें इस स्टॉक के आज के लोवेस्ट पॉइंट का तो इकतालीस सौ, इकतीस सौ बयालीस मान सकते हो आप, यहीं से देख लेते हैं। लो लेवल जो था इकतीस सौ चौंतीस रुपए का था, ठीक है। और आज का लो लेवल से पहले हम लोग यहाँ पे जो लो लेवल बना हुआ था उस दिन का जो लो लेवल था वहां पे अगर हम लोग देखेंगे स्टॉक के तो लगभग लगभग आप मान सकते हो लोवेस्ट लेवल इकतीस सौ चार, यानी कि लगभग लगभग ये स्टॉक इकतीस सौ तक गिर सकता है, यानी 20 पॉइंट की और हमें जो आज गिरावट थी उससे और ज्यादा 20 पॉइंट गिरावट देखने को मिल सकती है। उसके बाद हमें एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ये वाला जो लेवल है ये एक सपोर्ट रेंज हो जाता है, एक्युमुलेशन रेंज हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो एक्युमुलेट होकर स्टॉक कितनी दूर रन अप दिखाया था। तो लगभग लगभग आप इकतीस सौ यहाँ पे मान सकते हो, इकतीस सौ का स्ट्रॉन्ग क्रूशियल सपोर्ट है, यहाँ पे आपको सपोर्ट मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं फिबोनाची के लेवल्स का। फिबोनाची के लेवल से पहले आपको यहाँ पे कुछ चीज दिखाना चाहूंगा और आप जाके कैलकुलेट करना कितना रिटर्न आपको मिलने वाला है इस स्टॉक में। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे रिटर्न के प्रोफाइल की तो फाइव ईयर का सीएजीआर देख के आप दंग रह जाओगे। 49% का सीएजीआर है फाइव ईयर में। आप जाके इस स्टॉक के प्राइस को कंपेयर करना, 49% डालना, अगर आप 30 भी डालोगे ना, 49 मतलब समझ रहे हो, लगभग लगभग डेढ़ साल में आपका पैसा जो है डेढ़ साल में दुगना हो जाएगा। मतलब वन लाख लगाया तो ये डेढ़ साल में दुगना। अगर आप 10 साल तक इस स्टॉक में एसआईपी करते हो 5000 का ओनली, तो आपको पता नहीं है कितना रिटर्न देगा, मतलब बहुत मल्टी बैगर रिटर्न देगा। अगर 5000 का अगर आप 10 साल तक कर देते हो करोड़पति बन जाओगे इजीली। बात करें प्रॉफिट ग्रोथ की तो आप देख सकते हो दो सौ छह छह परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ है ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का, और सेल्स ग्रोथ 29% का सेल्स ग्रोथ और हमें बढ़ने की आशंका यहाँ पे लग रही है। बात कर लें रिटर्न ऑन इक्विटी की तो 22% का एक हेल्दी टेन ईयर का है, फाइव ईयर की बात करें 21%।
थ्री ईयर की 23 परसेंट और लास्ट ईयर की 18 परसेंट। वहीं आप बैलेंस शीट में देखोगे कि इनके 196 करोड़ के जो एसेट थे वो लगभग 41 4153 यानी लगभग इकतालीस करोड़ के यहाँ पे एसेट हो गए हैं। तो एसेट एलोकेशन भी इनका काफी अच्छा हो चुका है। अब बात कर लेते हैं प्राइस टू अर्निंग रेशियो की। तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो जहाँ पे अभी करंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है, आप देख सकते हो ऑल टाइम जो इनका एवरेज से थोड़ा सा ऊपर ट्रेड कर रहा है, 63 के आसपास इनका एवरेज रहता है, but highest price to earning ratio की हम बात करें 187 रहता है, तो वहां से काफी करेक्ट होकर हमें मिल रहा है। हमें यहाँ पे पोजीशन बनाने के बारे में सोचना चाहिए। अब हम आते हैं एक मोटा मोटी आपको जो मेन आपको मुद्दा है वो आपको दिखा दूं यहाँ पे। तो आपको क्या करना है, इस स्टॉक में फिबोनाची के लेवल्स बता दे रहा हूं आपको। फिबोनाची के लेवल्स पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, फिबोनाची के लेवल्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पे फिबोनाची के देख सकते हो लेवल, सारे लेवल्स को आज इस स्टॉक ने मतलब धड़ल्ले से नीचे ढकेल दिया है और किसी फिबोनाची के लेवल्स पे इसने पूरा पूरा फोकस नहीं किया है। अगर आप देखोगे तो तीन हजार तिरपन रुपए का जो आज स्ट्रॉ मतलब स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था उसे भी ये स्टॉक तोड़ के नीचे जा चुका है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि हमें क्या करना चाहिए, इस स्टॉक में पोजीशन कैसे बनानी चाहिए। तो स्टॉक में पोजीशन बनाने के लिए अगर आप देखोगे यहाँ पे तो आपके लिए रेसिस्टेंस आर वन लगभग बत्तीस सौ अड़तीस रुपए के आसपास है। Are to की बात करें, आर वन की बात करें यहाँ पे तो लगभग लगभग आपको बत्तीस सौ अड़तीस, are to की बात करें तैतीस सौ तेरह और आर थ्री की बात करें यानी रेसिस्टेंस थ्री की तो तैतीस सौ साठ है। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन बता दिया आपको, इकतीस सौ रुपए होने वाला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन। बाकी आप लोग अकॉर्डिंगली अरेंज कर लेना। बात करें कम्युनिटी फोरम में तो आप देख सकते हो 61% बाइंग रेटिंग है, यानी बाइंग रेटिंग हेल्दी है। और मेरे हिसाब से 39% यहाँ पे जो सेल रेटिंग है वो भी देख सकते हो आप। मैं इस स्टॉक में बुलिश हूँ और यहाँ पे मैं पोजीशन अपनी जो है आपको बता देना चाहता हूँ कि जो यहाँ पे मैंने बताया था इस गैप फिलिंग की, तो इस गैप फिलिंग का मुझे इंतजार था। आज मैंने पोजीशन बनाया इस स्टॉक में, क्योंकि मैंने यहाँ पे जीटीटी ऑर्डर सेट कर रखा था पहले से ही कि जब भी ये इस वाली कैंडल का जो लोवेस्ट लेवल है उसको तोड़ के नीचे जाए तो मुझे यहाँ पे इसके नीचे वाले लेवल पे मिल जाए। और यहाँ पे मुझे तीन हजार पचास रुपए मैंने तीन क्वांटिटी उठाई है आज, और ज्यादा इसमें मैं एडिशन करने वाला हूं जब ये पूरी कंप्लीट गैप फिलिंग हो जाएगी और एक्युमुलेशन जोन पे एग्जैक्टली मिलेगा। आज के लिए इतने, मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर, सब खैर, अपना ख्याल रखें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।